नमस्कार दोस्तों, संवाद TV से मैं Raj Narayan. जिन मुसलमानों के लिए, यानी जिन मुसलमानों के वोट के लिए विपक्ष ने रामलला के प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण अस्वीकार कर दिया, उन्हीं मुसलमानों ने विपक्ष पर करारा तमाचा जड़ने का काम किया। ऐसा तमाचा जड़ा है, ऐसा तमाचा जड़ा है कि लोकसभा चुनाव में विपक्ष के होश पाख्ता हो जाएंगे। अब बड़ी संख्या में मुसलमान रामलला के दर्शन करने के लिए जा रहे हैं, रामलला का जयघोष कर रहे हैं, रामलला का जयघोष के साथ ही दंडवत कर रहे हैं, नतमस्तक हो रहे हैं। रामलला के दर्शन को देखकर, रामलला की छवि को देखकर वो भाव विभोर हो रहे हैं। विपक्ष की ये चाल थी कि अगर रामलला का दर्शन नहीं करेंगे, यानी प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में नहीं जाएंगे, तो मुसलमानों का वोट उन्हें लोकसभा चुनाव में मिलेगा। लेकिन जब बड़ी संख्या में मुसलमान रामलला के दर्शन करने के लिए जाने लगे तो विपक्ष भी ये सोच रहा है कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती की है, बहुत बड़ी भूल की है, और खासकर ये बड़ी भूल सपा और कांग्रेस के नेताओं ने की है, क्योंकि दोनों पार्टी के नेता ये चाहते हैं कि मुसलमानों का वोट उन्हें लोकसभा चुनाव में मिले, मुसलमान उनके बधुआ हैं और मुसलमानों का वोट उन्हें लगातार निरंतर हर चुनाव में मिलता रहे। लेकिन मुसलमान जिस तरह से सनातनी चोला ओढ़ रहे हैं और रामलला के दर्शन करने के लिए बड़ी संख्या में जा रहे हैं, इससे साफ तौर पर पता चलता है कि मुसलमान सिर्फ अब राष्ट्रवादी विचारधारा से जुड़ने वाले हैं। राष्ट्र की तरक्की, देश की तरक्की या उनकी जो तरक्की करेगा उनके साथ मुसलमान जाने वाला है। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस और सपा के साथ बहुत बड़ी संख्या में मुसलमान नहीं जाने वाले हैं। जिस तरह से 1400 किलोमीटर की यात्रा तय करके महाराष्ट्र से सनातनी यानी shabanam shekh रामलला के दर्शन करने पहुंची और उन्होंने भारत माता वंदे मातरम का जयघोष किया। हाथ में भगवा झंडा था और साथ ही वो रामलला का जयघोष करते हुए पहुंची और उन्होंने कहा कि रामलला का दर्शन करने के बाद उनका जीवन धन्य हो गया। भावपूर्ण उनका दर्शन, उनकी आंखें देखकर, उनका की प्यारी सी मुस्कान देखकर वो भाव विभोर हो गई। shabanam shekh ने रामलला के दर्शन के साथ ही हनुमानगढ़ी के भी दर्शन किए और बोले बजरंग बली का दर्शन करने के बाद ऐसा लगा कि उनके अंदर शक्ति आ गई, उनके अंदर ताकत आ गई। और shabanam shekh ने कहा कि रामलला की ही कृपा थी कि 1400 किलोमीटर की यात्रा तय करके वो अयोध्या पहुंची और रामलला का दर्शन कर पाई, नहीं तो इतनी लंबी यात्रा करना उनके बस की बात नहीं थी। और उसके बाद देखिए मुसलमानों की संख्या एकाएक बढ़ने लगी। बड़ी संख्या में लखनऊ से मुसलमान पैदल चलकर, यानी पैदल चलकर वो रामलला के दर्शन करने पहुंचे। करीब 150 किलोमीटर की यात्रा तय की। जिस तरह से आप देखते होंगे गोवर्धन में, वृंदावन में लोग परिक्रमा लगाते हैं, अयोध्या में 84 कोसिया परिक्रमा लगाते हैं, श्रद्धा और भाव समर्पण करते हैं प्रभु राम के लिए। उसी तरह से मुसलमानों ने श्रद्धा भाव समर्पण किया प्रभु रामलला के लिए। अयोध्या से वो 150 किलोमीटर की यात्रा उन्होंने तय की। 6 दिन का समय लगा। 20 से 25 किलोमीटर की यात्रा वो मुसलमान तय करते थे। जगह जगह पर उनके स्वागत के लिए, अभिनंदन के लिए लोग खड़े हो जाते थे, क्योंकि जिसको भी लगता था कि टोपी लगाकर कुर्ता पैजामा पहनकर मुसलमान रामलला के दर्शन करने के लिए जा रहे हैं, अयोध्या जा रहे हैं, हर कोई आनंदित हो जाता था, हर कोई आश्चर्यचकित में पड़ जाता था। और इसीलिए उनकी कोशिश होती थी कि ये मुसलमान जो राम भक्त बने हुए हैं, राम के प्रति उनकी श्रद्धा और भावना इतनी प्रबल है, उनका स्वागत और अभिनंदन क्यों ना करें। अब इनकी सात्विकता देखिए, इनकी भक्ति देखिए, जगह जगह पर यानी 20 से 25 किलोमीटर की दूरी पर सीता रसोई की व्यवस्था की गई थी। वहां पर सात्विक भोजन ये मुसलमान ग्रहण करते थे। सात्विक भोजन ग्रहण करने के बाद, जिसे प्रसाद रूप में सनातनी मानते हैं, वो प्रसाद रूप में वो सात्विक भोजन ग्रहण करते थे, भजन कीर्तन करते थे, रात्रि विश्राम करते थे, फिर अगले दिन की यात्रा उनकी शुरू हो जाती थी। यानी 20-25 किलोमीटर प्रतिदिन यात्रा तय करने के साथ ही पूरे माहौल को वो राममय बना दिए थे, पूरे माहौल में राम की लहर लाने का काम किया था। अब आप देख लीजिए कि देश का मुसलमान रामलला के दर्शन के लिए जा रहा है। इन्हीं मुसलमानों के चक्कर में कांग्रेस और सपा ने रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया था। उनको ये लगा था कि निमंत्रण अस्वीकार करेंगे, रामलला के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में नहीं पहुंचेंगे तो लोकसभा चुनाव में उन्हें बड़ी संख्या में मुसलमान वोट देगा। लेकिन जो मुसलमान रामलला के दर्शन करने पहुंच रहा वो तुम्हें कैसे वोट देगा, यानी कांग्रेस और सपा को कैसे वोट देगा, विपक्ष को कैसे वोट देगा, जिन्होंने रामलला के निमंत्रण को अस्वीकार किया है। इस प्रकार से कांग्रेस और सपा मुसलमानों को अपनी बपौती समझ लेती है कि मुसलमान उनकी बपौती हैं, वो जहां कहेंगे वो मुसलमान वोट करेंगे, जहां कहेंगे मुसलमान उनके अनुसार चलेंगे, उनके अनुसार काम करेंगे। तो ये बहुत बड़ी भूल है। अब अगर लोकसभा चुनाव में कांग्रेस और सपा के नेता वोट के लिए हिंदुओं के पास जाते तो हिंदू जरूर सवाल करेगा कि जिन मुसलमानों के चलते तुमने रामलला के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को अस्वीकार किया, आज बड़ी संख्या में मुसलमान खुद रामलला के दर्शन के लिए जा रहे हैं, इसलिए जब तुम राम के नहीं हो तो हमारे नहीं हो, तो इसलिए लोकसभा चुनाव में बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है कांग्रेस और सपा के नेताओं को।